अस्सलामुलेकुम ना दूद की जरूरत ना महीनों दिनों तक मलाई जमाने की जरूरत कोई जंजट नहीं सिर्फ 10 से 15 मिनिट में बहुत ही खुश्बुदार और मज़ेदार घी आप घर पर आसानी से बना सकते हैं यह सिक्रेट तरीका अगर आपको जानना है तो वीडियो आखिर तक देखिए मिस ना करें कुक वेट फिर्म को सब्सक्राइब भी कर लें इस तरह से कोई भी ब्रैंड का अनसल्टेज बटर ले लें यह 500 ग्रैम है इसे कट कर लें अब इस बटर को एक पैन में दाल दें फ्लेम ओन करें बटर पिगलने तक फ्लेम को लो पे रखिए देखिए बटर अच्छे से मेल्ट हो रहा है आई से ही मेल्ट होने दें इसे बटर हमारा अर्मोस्ट मेल्ट हो चुका है देखिए इस तरह से वाइट लेयर फॉर्म होना स्टार्ट हो जाएगा फ्लेम को मीडियम पे रखिए आँ अब हलकता से इस तरह से मिक्स करते जाएए ताकि यह नीचे से ना पकड़ें ख्याल रखिए इसे जलना नहीं है अगर नीचे से जल जाएगा तो घी की जो खुश्बू होती है वो बदल जाएगी देखिए इस तरह से जब यह बॉइल होना स्टार्ट हो जाएगा इसका मतलब यह है कि हमारा घी बनना स्टार्ट हो चुगा है जो भी मिल्क सॉलिट्स होते हैं वो नीचे की तरफ चल जाएगे अब जब उनका कलर गोल्डन हो जाएगा इसका मतलब यह है कि घी हमारा रेड़ है कि तब तक आपको इस तरह से मिक्स करते रहना है और जट पट रेसे के लगए आराम से घर वैठ है अब मज़ेदार घी बना साथे हैं जो भी बटर आपने वो अनसाल्टेट बटर होना चाहिए बटर विट साल्ट में यूज कर सकते हैं लेकिन उससे जो घी बनेगा वो स्वीट में आप नहीं जाल सकते हैं जब आप अनसाल्टेट बटर यूज करेंगे तो जो घी इससे बनेगा अभी रेसिपीस में आप इ में वही ला सकते हैं लेकिन याद रखिए इस तरह से बटर मिल्ट करने से जो घी बनता है बहुत लाजवाब होता है घर पर मलाई जमा के जो आप घी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह खुश्बू आती है इसमें आप लोग एक बार ट्राइ करके तो देखिए बेस्ट घी होत जब घी भी हमारा वेड़ी हो जाएगा याने बन जाएगा परफेक्ट कलर और फुश्बू के साथ फ्लेम को मीडियम टू लो पे ही रखिए चेक करते रहिया इसका कलर देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है अब फ्लेम बन कर देए और इसे सेटिल होने देए अगर आपको दानेदार घी चाहिए तो पुड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दो बटर की स्मेल जाने के लिए थोड़े से करी पत्ता भी डाल दें या ओप्शनल है अच्छी खुच्बू आ रही है काश आप भी इसे सून पाते हैं धीरे धीरे से अब यह जो वाइट कलर है यह भी खत्म हो जाएगा अब हम यह करी पत्ता निकाल देते हैं तो चलिए घी हमारा बन के रड़ी है एक स्ट्रेनर ले ले इसके ऊपर एक कॉटन का कपड़ा रख दे और भी छान लिए इस तरह कपड़ा रखे छानने से यह जो मिल्क सॉलिट से यह घी में नहीं आएंगे खुश्बुदार और प्योर घी दस से पंदरा मरीट में आप इसे बना सकते हैं बहुत आसानी से अब मलाई जमाना रखना इसकी कोई जंजट नहीं देखिए बहुत बहुत अच्छी खुश्बु है कॉमेंट में ज़रूर बताएं यह इंस्टेंट घी की रेसिपी आपको कैसी लगी तिप जो मैंने आपको बताएं हैं सभी फॉलो करिया तब ही परफेक घी बनेगा यहां पर अप्लोड होते रहते हैं वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जाते जाते चैनल कुक विद फेम सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है तो असलाम उलेकूम